हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनोज और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel doctor Manoj Singh channel. बहुत बहुत स्वागत करता हूं दोस्तों आपके अपने channel doctor Manoj Singh channel पर। दोस्तों आज के वीडियो में आपको ऐसी ज़बरदस्त और शानदार स्ट्रेटजी बताने वाला हूं जिससे आप मंथली जो आपकी अर्निंग रहने वाली है ना, अगर आपने इसको ठीक से समझ लिया तो मंथली अर्निंग आपकी पचास हज़ार रुपये पर मंथ तक आप जा सकते हैं और डेली दस परसेंट के प्रॉफिट भी आप यहाँ से निकाल सकते हैं। ये टोटल स्ट्रेटजी ETF के ऊपर है। ETF का मतलब आपको पता है, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड। टोटल हम इस पे काम करेंगे। कितने कैपिटल की रिक्वायरमेंट होगी आपको इतना पैसा बनाने के लिए, यानी कि दस परसेंट पर डे और पचास हज़ार रुपये महीने तक जाने के लिए आपको कितना कैपिटल लगेगा और आपको ये चीज़ें कैसे करनी है। ना तो आपको इसमें कोई चार्ट देखने की ज़रूरत है, कोई भी कैंडल, कोई भी चार्ट आपको देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ना ही किसी इंडिकेटर की ज़रूरत पड़ेगी आपको। आपको कोई भी इंडिकेटर नहीं लगाना, ना ही किसी भी आपको सीट की ज़रूरत पड़ेगी, ना गूगल सीट की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही एक्सेल सीट की ज़रूरत पड़ेगी। आपको किसी भी सीट की ज़रूरत नहीं है। इतना बेहतरीन और सिंपल फार्मूला मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपने इसको कर लिया और आपके पास अगर थोड़ा सा पेशेंस है तो आप बिल्कुल इसे चालू करके रेगुलर बेसिस पे यहाँ से पचास हज़ार रुपये मंथ और दस परसेंट के प्रॉफिट पर डे हासिल कर सकते हैं। जी हाँ, बहुत ही आसानी से। वीडियो को पूरा देखिए लास्ट तक, आपको समझना होगा कि किस तरीके से काम करना है। आप बीच में स्किप कर करके देखेंगे आपकी कुछ भी समझ में आने वाला नहीं है। तो देखिए दोस्तों, इसके लिए सबसे बड़ी बात है मार्केट में पैसा बनाने के लिए, अगर आपके पास पेशेंस है ना, आपके पास धैर्य है, आपके पास अगर आप अपने लालच को थोड़ा दूर रख सकते हैं। देखिए लालच तो सबकी के अंदर होता है, लेकिन अगर आप लालच को थोड़ा दूर रख सकें, आप पेशेंस से काम ले सकें, तो बिल्कुल आप अपने अगर डर पे भी काबू रख सकें इसी के साथ साथ, तो आप बिल्कुल यहाँ से पैसे बना सकते हैं, बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। रिस्क फ्री आपका पैसा बनने वाला है। जो भी आप कैपिटल लेके आएंगे उसमें आपका एक भी रुपया जलने वाला नहीं है, अगर आपने इस स्ट्रेटजी को देख लिया, समझ लिया पूरी तरीके से। जैसा कि आप देखेंगे दोस्तों, मार्केट अभी पिछले कुछ समय से अट्ठारह हज़ार पे था निफ्टी फिफ्टी, ठीक है सर। उसके बाद ये बीस हज़ार हो गया, बाईस हज़ार हो गया, अभी देखिए कहाँ चल रहा है। लेकिन फिर भी लोगों के पैसे नहीं बन रहे हैं। जिन लोगों ने एसआईपी करी है उनको भी अच्छे से दिखाई दे रहा होगा, जिन्होंने इंडेक्स में पैसा लगाया उनको भी दिख रहा होगा। तो मैं ये नहीं कह रहा कि आप अपना जो है एसआईपी बंद कर दो या जो है उसमें काम ही मत करो, लेकिन आप तरीके से काम करोगे तो आप ऐसा कैसे जनरेट कर सकते हैं कि मंथली आपको पचास हज़ार रुपये महीने तक आए और दस प्रतिशत के आप हर डे प्रॉफिट बुक कर पाएँ।
तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है, एक स्ट्रैटेजी लगानी है और आपको केवल और केवल दो वेबसाइटें विजिट करनी है। वो मैं आपको बता दूंगा कौन सी वेबसाइट आपको विजिट करनी है और वहां से क्या देखना है आपको। और मैं बहुत सारी वीडियो में आपको बता भी चुका हूँ बहुत सारी चीज़ें, लेकिन फिर भी अगर आप समझना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो को भी देखिए थोड़ा सा पेशेंस देना होगा, धैर्य आपको रखना पड़ेगा, तभी आप जो है इस वीडियो के माध्यम से भी समझ पाएंगे। अब सपोज करिए, अगर देखिए यहाँ पे आप क्या करने आ रहे हैं, आप यहाँ पे जुआ खेलने तो आ नहीं रहे हैं, आप यहाँ पे बिजनेस वाले माइंडसेट से आइए कि आपको बिजनेस करना है, ठीक है सर। तो आप अगर कोई भी बिजनेस चालू करते हैं तो उसमें आपको सबसे पहले कैपिटल रिक्वायरमेंट की ज़रूरत होती है, ठीक है सर। कैपिटल तो आपका लगेगा ही लगेगा। इसके पीछे आपका एक प्लान भी होता है कि आपको बिजनेस क्या करना है, ठीक है सर। और इसके लिए आपको कुछ स्पेस की ज़रूरत भी होगी, स्टाफ की ज़रूरत भी होगी, आपको सारी चीज़ें ये लगानी पड़ेंगी, तब जाके आप एक कारोबार शुरू कर पाएंगे। देखिए पचास हज़ार रुपये मंथ कमाना ये जो है कोई आसान बात भी नहीं है, है ना। और वैसे भी आप यहाँ पे Passive Income जो है जनरेट कर रहे हैं, तो आपको ना तो यहाँ पे कोई शॉप की आवश्यकता है, ना किसी आपको लेबर की ज़रूरत है यहाँ पे कि आपको जो है कोई स्टाफ वगैरह चाहिए, आपको इसकी ज़रूरत भी पड़ने वाली नहीं है। तो आपको सर किसी भी यहाँ पे स्टाफ की ज़रूरत भी नहीं है, आपको स्टाफ भी नहीं रखना। भाई आपको करना क्या है ये मैं आपको बताऊंगा। देखिए सर, इन सारी चीज़ों को समझने के लिए ना आपको थोड़ा से पेशेंस की ज़रूरत है। अगर आपके अंदर पेशेंस है, इस वीडियो को अगर पूरा देख सकते हैं तो मैं बिल्कुल दावे के साथ कह सकता हूं कि आप पचास हज़ार रुपये मंथ यहाँ से इनकम बना सकते हैं और दस परसेंट के रिटर्न ईजीली अपने जो भी आप इन्वेस्टमेंट करेंगे उस पर बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। ये सारी चीज़ें होने वाली हैं। अब इसके लिए करना क्या है सर, अब जैसा कि मैंने बात करा, आपके लिए कैपिटल रिक्वायरमेंट चाहिए कम से कम आपके पास एक लाख पचास हज़ार रुपये का कैपिटल रिक्वायरमेंट यहाँ पे आपको लगेगा। इससे कम वाले निराश ना हो, वो भी काम कर सकते हैं, लेकिन मैं एक एग्जाम्पल लेके चल रहा हूँ कि इतना अगर आपके पास कैपिटल है तब आपको काम कैसे करना है। और इसमें आपको कम से कम, कम से कम बता रहा हूँ दो से तीन मंथ का समय देना पड़ेगा और आप इसमें प्रॉपर बाय सेल कर सकते हैं डेली बेसिस पे, ठीक है सर। और डेली बेसिस पे आपके यहाँ से प्रॉफिट बुक करने का हो जाएंगे और आपको मार्केट में केवल और केवल कितने सम, कितना समय देना है, दस से पाँच मिनट का समय आपका मार्केट में लगने वाला है। इससे ज़्यादा टाइम आपको यहाँ पे देने की आवश्यकता नहीं है। देखिए अगर आप कुछ भी बिजनेस कर रहे हैं तो इतना समय तो बहुत ही मामूली सा है, इतना समय तो आप दे ही सकते हैं। किस समय देना है, तीन बजे के आसपास। जिस दिन मार्केट खुला हुआ है तो मार्केट क्लोजिंग का टाइम क्या है, तीन तीस है, ठीक है सर। तो आप देखेंगे तीन बजे के आसपास मार्केट में एक बार आके आपको पाँच से दस मिनट का समय यहाँ पे देना है और आपका सारा काम ख़त्म हो जाने वाला है। आप आसानी से पचास हज़ार रुपये मंथ और दस परसेंट के प्रॉफिट यहाँ से बुक कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। चलिए सीखते हैं इसके लिए आपको और क्या-क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी।
तो आपको सबसे पहले एक वेबसाइट को विजिट करना है। देखिए जैसे कि मैंने शुरू में ही बताया, ना तो आपको कोई भी चार्ट देखना है, ठीक है सर, किसी भी ETF के चार्ट की आपको ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको किसी भी इंडिकेटर का उपयोग करना है, आपको कोई इंडिकेटर नहीं लगाना, ना ही आपको कोई एक्सेल सीट या गूगल सीट मैनेज करनी है। इस चीज़ की ज़रूरत आपको बिल्कुल भी यहाँ पे पड़ने वाली नहीं है। तो आपको करना क्या है सर, आपको करना है सीधा एनएससी की वेबसाइट पे जाना है, आपको national India national stock exchange की वेबसाइट पे जाना है, जो कि मैंने आपको बहुत बार बता चुका हूँ, एक बार फिर से बता देता हूँ। तो जैसे ही आप इस पे जाएंगे और आप ये एक्सचेंज ट्रेडेड फंड की लिस्ट खोलेंगे, ठीक है सर, तो अभी आप देखेंगे यहाँ पे जो ETF लिस्टेड है ना, वो ETF है सर पैंसठ तो एडवांस चल रहे हैं, आपके सैंतीस डिक्लाइन चल रहे हैं, और ये टोटल जो अनचेंज है वो सोलह है। तो टोटल कितना हो गया आपके, टोटल कितने ETF लिस्टेड हैं एनएससी की वेबसाइट पे, तो आप देखेंगे टोटल जो ETF की लिस्टिंग है वो है जी दो सौ अट्ठारह, ठीक है, दो सौ अट्ठारह ETF लिस्टेड है। अब आपको क्या करना है कि कम से कम इनमें से एक सौ पचास से लेके हंड्रेड ETF तक में आप जो है काम कर सकते हैं अपने इसी कैपिटल से। कैसे करेंगे ये मैं आपको अभी आगे वीडियो में बताऊंगा कि आप किस तरीके से काम करके रेगुलर बेसिस से यहाँ से पैसे बना सकते हैं। और दोस्तों बाकी में बनेंगे या नहीं बनेंगे, अगर आपके पास थोड़ा सा पेशेंस रहेगा तो यह भी मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताते रहें, प्रोत्साहित करते रहें, ताकि मैं आपके लिए ऐसे बेहतरीन और ज़बरदस्त वीडियो आपके लिए लाता रहूँ। तो यहाँ पे प्रतिशत चेंज में एक बार जब आप चेंज करेंगे, आपको डेली तीन बजे आके यही चीज़ देखनी है। तो यहाँ पे देखिए जैसे ही आप यहाँ पे चेंज करेंगे, आपके पास कैपिटल कितना है, वन पॉइंट फाइव लाख के आसपास है, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है सर। अब यहाँ पे देखेंगे प्रतिशत चेंज में जो ETF भी सबसे ज़्यादा गिरा हुआ है, ठीक है सर, ये ज़्यादा गिरे हुए हैं, दो दो परसेंट की गिरावट है इनमें, ठीक है सर। तो जब ये दो परसेंट से ऊपर गिरे हुए हैं, जितने प्रतिशत ये गिरे हुए हैं लगभग आपको उतने ही कैपिटल का इसमें ख़रीदारी करना है। ये ढाई परसेंट गिरे हैं तो लगभग आप छब्बीस सौ रुपये की ख़रीदारी इसमें कर लीजिए, छब्बीस सौ रुपये का आप इसे बाय कर लीजिए, ठीक है सर। और ये two point A four eight percent के आसपास गिरा हुआ है, तो लगभग पच्चीस सौ रुपये की खरीदारी आप इसमें कर लीजिए, राउंड ऑफ में कर लीजिए। बहुत सारे लोग कहेंगे सर ये इतने रुपए का है, इतने का आएगा नहीं, कैसे करेंगे, क्या करेंगे। तो सर ये जो है ना, आप ये देख लीजिए कि आपका कितने में आ रहा है, राउंड ऑफ कर लीजिए, उसके हिसाब से आप खरीदारी कर सकते हैं। और एक चीज़ का विशेष ध्यान रखिए, देखिए जैसे मैंने आपको बताया, आप देखेंगे इसमें ना वॉल्यूम होना चाहिए। जो भी आप ETF खरीद रहे हैं, इसका वॉल्यूम अच्छा है लेकिन इसका वॉल्यूम बहुत अच्छा नहीं है। तो जो भी आप ETF खरीद रहे हैं, कोशिश करें कि उसका वॉल्यूम कम से कम तीस हज़ार से ऊपर के आसपास रहना चाहिए। तीस हज़ार से ऊपर रहेगा बहुत अच्छी बात है, अधिक रहेगा तो और भी अच्छी बात है, ताकि आपको उसको सेल करने में दिक्कत ना पड़े। आप बाय तो कर लेंगे लेकिन आपको इसे बेचना भी है, ठीक है सर।
तो ये चीज़ का आप विशेष ध्यान रखें। अब देखेंगे आपने दो ETF खरीद लिए, वन टू टू ETF खरीद लिए, ये वाला हम वॉल्यूम के आधार पे नहीं खरीदेंगे तो हमने एक खरीदा, ठीक है सर। अब ये देखेंगे ये कितना गिरा हुआ है, ये zero point seven nine percent के आसपास गिरा हुआ है। तो ये भी निफ्टी का है, ये भी निफ्टी का है, इंडेक्स दोनों के सेम है, इसके और इसके आप देखेंगे तो सेम इंडेक्स है। तो आप चाहें तो इसमें वन थाउजेंड की खरीदारी कर सकते हैं। डेढ़ लाख रुपए का कैपिटल है, यहीं पे आपके पेशेंस की आजमाइश होने वाली है। आपको केवल खरीदना कितना है, अभी ढाई परसेंट गिरा हुआ था तो इसका मतलब ये नहीं सीधा आके आपने दस हज़ार रुपये इसमें ही झोंक दिए एक बार में, टेन थाउजेंड रुपीज़ का खरीद मारा कि सर इतना गिरा हुआ था जल्दी से मोटा प्रॉफिट बुक कर लूँगा इसमें। नहीं, आपको तरीके से काम करना है, बिल्कुल डिसिप्लिन के साथ काम करना है। तो आप देखेंगे कि ये हज़ार रुपये खरीद लिया, यानी कि आप ऐसे मान के चलिए, समराइज़ करूँ तो जो भी ETF एक परसेंट गिरा है उसमें एक हज़ार रुपये की खरीदारी करिए, ठीक है सर। जो ETF दो परसेंट गिरा है उसमें दो प्रतिशत की खरीद, दो हज़ार रुपये की खरीदारी करिए। और कभी आपको लगे आपके अंदर के गट्स काम करें, क्योंकि लॉट ऑफ वीडियो मैंने आपके ऊपर ETF के ऊपर बनाई हुई है, तो उसके आधार पे आप इसमें कभी-कभी थोड़ी बहुत ज़्यादा खरीदारी भी कर सकते हैं, ठीक है सर। लेकिन आपको डिसिप्लिन से काम करना है, प्रतिशत वाइज ही खरीदारी आपको यहाँ पे रखनी है। तो आप समझ गए, जो ETF जितने परसेंट गिरा है उसमें वैसे ही खरीदारी करें। अब आप बोलोगे सर ये कल को फिर गिर गया तो, तो इसके पीछे रूल नंबर दो लगाएंगे आप, वो ये है कि जो ETF तीन परसेंट से अधिक गिरेगा अगले दिन नेक्स्ट डे, तब तो हम उसे और भी उसमें खरीदारी करेंगे अपने प्रतिशत के हिसाब से, कि अगर वो तीन परसेंट गिरा तो तीन हज़ार रुपये की खरीदारी हमें और कर लेनी है। अब ये मान लीजिए पच्चीस सौ की इसमें आप कर आज कर ली और तीन परसेंट और गिर गया तो तीन हज़ार की कल कर ली, तो ऐसे टोटल खरीदारी इसमें पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये की आपकी यहाँ पे हो जाएगी, ठीक है सर। लेकिन जो ETF नहीं गिर रहा, हल्का फुल्का गिर रहा है, आधा परसेंट या जैसे ही गिरा हुआ है zero point seven nine percent के आसपास, तो इसमें हमें खरीदारी को अवॉइड करना है, बिल्कुल भी खरीदारी नहीं करनी जब तक एक वीक निकल ना जाए, ठीक है सर। तो आप क्या कर रहे हैं, आप ऐसे आपको डेली करना है, वन मंथ तक तो आपको कंटिन्यू करना है, एक मंथ आपको कंटिन्यू करना है, एक मंथ केवल और केवल खरीदारी करनी है। तो आप कितनी खरीदारी कर पाएंगे, किसी में दो हज़ार की करेंगे, किसी में एक हज़ार की करेंगे, तो राउंड ऑफ में अगर ले लूँ मैं तो आप तीस से लेके साठ हज़ार रुपये तक की खरीदारी यहाँ पे कर पाएंगे टोटल एक महीने में। आपके पास डेढ़ लाख का कैपिटल है, तो ये सारा पैसा यूज करने में मैं मान लूँ मोटा-मोटा आपको तीन महीने लग जाएंगे, ठीक है सर। अगर आपको थ्री मंथ लग जाते हैं ये सारी खरीदारी करने में, और आपने अगर एक दिन में एक ETF भी खरीदा तब भी आप नब्बे ETF खरीद पाए, खरीद पाएंगे नब्बे दिन में। और किसी किसी दिन आप देखेंगे कि दो दो ETF भी आप खरीद रहे हैं। तो लगभग मैं मान के चलता हूँ मोटा मोटी अगर एक हज़ार रुपये की खरीदारी करते हैं तो डेढ़ सौ ETF आपके आ जाएंगे इसमें। लेकिन मैं ये भी नहीं मानता, मैं तो ये मानता हूँ कि आपने सौ ETF ही खरीदे, वही काम करने के लायक थे। इसके अलावा और किसी में अच्छा वॉल्यूम नहीं मिला या वो पहले से आपके पास अवेलेबल थे। तो मान के चले कि अगर आपने तीन महीने में सौ ETF भी खरीद लिए, ठीक है सर, थ्री मंथ में, ध्यान से सुनना, तीन महीने में आपने सौ ETF में अपना पैसा लगा दिया, जब तक आपका सारा पैसा ना लग जाए आप सेल करने के बारे में सोच तो सकते हैं, लेकिन कम से कम वो ETF दस परसेंट से ऊपर आना चाहिए। जो भी आपने बाय कर रखा है, आप सपोज करिए आपने ये बाय करा, ठीक है, आज इसमें ढाई परसेंट गिरा हुआ है, लेकिन ये जब तक दस परसेंट का प्रॉफिट नहीं दे आपको, जब तक आप खरीदारी कर रहे हैं उससे पहले इस ETF को सेल नहीं करना है, आपको इसको होल्ड करके रखना है, ठीक है सर। पेशेंस से काम लेना है, होल्ड करना है, यहीं आपका पेशेंस काम करेगा। अब देखिए अगर आप क्या कर रहे हैं, आप एक एम्पायर खड़ा कर रहे हैं, आप एक बिजनेस शुरू कर रहे हैं, तो आप अभी क्या कर रहे हैं, माल जो है भर रहे हैं, कंटिन्यू आप अपना पैसा मार्केट में लगा रहे हैं। आप कोई भी कारोबार करते हैं तो पहले पैसा लगाते हैं, बाद में उसको सेल करते हैं, या जब भी आपको कोई भी डील मिलती है या जब भी आपको कोई ऑर्डर मिलता है तभी तो आपका पैसा बनता है, लेकिन शुरुआत में आपको पैसा लगाना पड़ेगा। तो आपने मार्केट में पैसा लगाया, आपने पोजीशन बनाई, डेढ़ लाख रुपए मार्केट में आपने घुसा दिया अपना, ठीक है सर। इसको करने में मैं मोटा-मोटा लेके चलता हूँ, आपको तीन महीने का समय लग गया। ऐसा नहीं है बीच-बीच में आपको प्रॉफिट आएंगे नहीं आएंगे, वो भी हम देखेंगे। तो इसके लिए आपको बिल्कुल ये चीज़ें क्लियर हो गई। आपको प्रतिशत वाइज देखना है तीन बजे के आसपास इसमें एनएससी की वेबसाइट पे जाके इसको कैसे निकालते हैं पूरा एक्सचेंज ट्रेडेड फंड को, ये मैंने कई सारे वीडियो में बताया हुआ है। आप जैसे ही जाएंगे यहाँ पे एक्सचेंज ट्रेडेड फंड में ऊपर की तरफ, तो आपको ये यहाँ पे क्लिक करेंगे, पूरी की पूरी एनएससी पे जितने भी ETF लिस्टेड हैं वो सारे के सारे खुल के आपके सामने आ जाएंगे, ठीक है सर। आपने इतना काम कर लिया, आपको प्रतिशत वाइज गिरावट के हिसाब से खरीदारी करनी है। कैसे करनी है, एक परसेंट गिरेगा एक हज़ार रुपये का निवेश करना है, दो परसेंट गिरेगा दो हज़ार का निवेश करना है। इस तरीके से आपको इन्वेस्टमेंट करना है। देखिए सर, मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है कि आप ये ETF ही खरीदें, मैं आपको एक तरीका बता रहा हूँ, वो भी एजुकेशन के लिए। लेकिन आप फिर भी कहीं भी निवेश करने से पहले खुद का जो है रिसर्च करें, एनालिसिस करें, अपने जो भी फाइनेंशियल एक्सपर्ट हैं उनसे ज़रूर बात करें एक बार कि आपको ये काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। मैं या मेरा चैनल आपके किसी भी निवेश के ज़िम्मेदार नहीं होंगे, ठीक है सर। तो मैं आपको तरीके बता रहा हूँ, आप यहाँ से एजुकेशन ले सकते हैं, इन स्ट्रेटजी को अपने हिसाब से बदल भी सकते हैं, अपने तरीके से कर भी सकते हैं अपनी रिसर्च के अनुसार। और आपका अगर कोई सुझाव है तो मुझे भी कमेंट कर सकते हैं। आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए आप ये भी मुझे बता सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको इतना समझ में आया होगा। अब होगा क्या, जब आपको तीन महीने हो जाएंगे सर इसमें निवेश करते करते, तो बीच-बीच में भी आपको ऐसे मौके मिलते रहेंगे जिसमें आपके जो है यहाँ से प्रॉफिट बनेंगे, ठीक है सर, जिसमें आपके प्रॉफिट बनेंगे। वो हम देखते हैं अगली वेबसाइट पे चल के। तो आपको पहला यूज करना है एनएससी का, ठीक है सर। दूसरा आपको यूज करना है एक बहुत ही ज़बरदस्त और पॉपुलर वेबसाइट है। देखिए मैं किसी का प्रचार भी नहीं कर रहा हूँ, जहाँ से डाटा आप देख सकते हैं, मैं वो चीज़ आपको बताने का प्रयास कर रहा हूँ। मनी कंट्रोल की वेबसाइट पे हम आ गए। ज़्यादातर जो भी इन्वेस्टर ट्रेडर हैं इस साइट को बहुत अच्छे से जानते हैं, समझते हैं, बहुत ही सॉलिड डाटा ये भी देती है। तो आप देखेंगे यहाँ पे पहला ETF है CPSC, ठीक है सर, इस, इसका एक यूनिट कितने का है ये आपको दिख रहा है, ठीक है सर। हमें क्या देखना है, वन मंथ वन वीक के रिटर्न अगर आप इसके देखेंगे तो निगेटिव है, ठीक है सर। खरीदारी का मौका इसने दिया होता आपको अगर आपने इस तरीके से काम करते। वन मंथ के रिटर्न देखेंगे वो भी निगेटिव है, तो आपकी इसमें पोजीशन तो बन गई। तीन महीने के रिटर्न देखेंगे पॉजिटिव है, सिक्स मंथ के रिटर्न देखेंगे तो आप ये देखेंगे सोलह परसेंट से ऊपर है। वहीं आप ईयर के रिटर्न देखेंगे तो बयासी परसेंट से ऊपर है। ये रिटर्न एक एक सौ कुछ परसेंट के आसपास थे, लेकिन इसमें गिरावट होने के कारण ये रिटर्न कैलकुलेट होकर घट गए, ठीक है सर। आप ध्यान से समझिए, आप तीन महीने का प्लान लेके चल रहे हैं, तीन महीने का प्लान है आपके पास, थ्री मंथ का, इस बात का विशेष ध्यान रखिए। अब देखिए क्या हुआ, आपका एक ETF ये ऐसा था जो सात परसेंट तीन महीने के अंदर अंदर आ गया, ठीक है। और यहाँ पे वन मंथ का भी ध्यान रख के चलिए, ये देखिए ये दो परसेंट ऊपर गया, ये ढाई परसेंट ऊपर गया, ढाई परसेंट के आसपास, ये देखिए ऊपर गया, ये लगभग पाँच परसेंट के आसपास ऊपर चला गया, ठीक है सर। सिक्स मंथ में ये ग्यारह परसेंट ऊपर चला गया, ठीक है सर। ये तीन परसेंट ऊपर गया वन मंथ में, ये दस परसेंट ऊपर गया, सिक्स मंथ में इक्कीस परसेंट ऊपर गया और ये तेईस परसेंट भी ऊपर गया सर छः महीने में, ठीक है सर। ये ग्यारह परसेंट ऊपर एक महीने में, ठीक है सर, तीन महीने में सॉरी, एक महीने में ये थ्री पॉइंट वन परसेंट ऊपर और छः महीने में आप देखेंगे ये चौदह परसेंट ऊपर। यहीं के साथ साथ आप देखेंगे फिर ये अगेन थ्री मंथ में एक ETF और दस परसेंट ऊपर, साढ़े चार परसेंट मंथ ऑन मंथ ऊपर, आप देखेंगे सात परसेंट से ऊपर, सोलह परसेंट, तेईस परसेंट के रिटर्न यहाँ पे फिर। तो आप देख रहे हैं थ्री मंथ में कुछ ETF ऐसे हैं जिसने आपको ट्वेंटी थ्री परसेंट के रिटर्न भी जनरेट करके दिए हैं, ठीक है सर। तो आपको तीन तरीके से प्रॉफिट इसमें बुक करना है। पहला आप प्रयास करें कि दस परसेंट प्रॉफिट लेके हम किसी भी ETF से बाहर निकलें, तो आपके प्रॉफिट दस परसेंट बनते रहेंगे, ठीक है सर। आपने हज़ार रुपये का निवेश करा, दस परसेंट बनेगा, आपका कितना पैसा बनेगा सर, सौ रुपये, ठीक है सर, सौ रुपये बनेगा। बहुत सारे लोग कहेंगे सर इसमें ब्रोकरेज होता है, टैक्सेस होता है, तो सर आप किसी भी बिजनेस को रन कर रहे हैं तो वहाँ पर टैक्सेस तो आपको देने ही पड़ेंगे। मोटा मोटी ले लूँ कि अगर बीस रुपये आपके ब्रोकरेज वगैरह में भी चले जाते हैं, अजी चलिए आपका ब्रोकर कोई सा भी है, तीस चले जाते हैं, फिर भी आप सत्तर रुपये यहाँ से बना रहे हैं, ठीक है सर। सात परसेंट का प्रॉफिट आप यहाँ से लेके निकल रहे हैं, सात परसेंट भी लेंगे तो सत्तर रुपये आपका नेट प्रॉफिट बचेगा, जो शुद्ध लाभ है वो सत्तर रुपये आपका होगा एक हज़ार रुपये पे। और जैसे कि मैंने बताया कि अगर आपको दो ट्रेडें मिल गई, यहाँ पे आपका पाँच हज़ार रुपये का कैपिटल इन्वेस्ट हो गया, ठीक है सर। पाँच हज़ार रुपये अगर आपके यहाँ पे लग जाते हैं तब आपको कितना प्रॉफिट यहाँ पे बनेगा, अगर आप दस परसेंट लेते हैं तो पाँच हज़ार रुपये अगर आपके लग गए तो दस परसेंट से सर आपका Profit बनने वाला है सर जी कितना, दस परसेंट से Profit आपका बनेगा पाँच सौ रुपये, ठीक है सर। उसमें भी हटा दो, अगर हटा दें चीज़ों को तो सात परसेंट भी अगर बुक करेंगे तो सात पंजे पैंतीस यानी कि साढ़े तीन सौ रुपये आपका मोटा मोटी बनेगा। तो आप समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, आप समझने का प्रयास कीजिए। सर होगा क्या कि थ्री मंथ के बाद कुछ ETF तो ऐसे हैं जो आपको कितना कितना Profit यहाँ पे दे रहे हैं, तेईस तेईस परसेंट भी आपको दे रहे हैं, जैसा कि मैंने आपको दिखाया। एक बार फिर दिखा देता हूँ, देखिए लोगों को समझने में दिक्कत होती है इसलिए मुझे बार बार बताना पड़ता है। ये देखिए ट्वेंटी थ्री परसेंट, ठीक है सर, ट्वेंटी थ्री परसेंट के Profit इसने दिए। एक मंथ में देखेंगे आठ परसेंट के दिए। तो ऐसे बहुत सारे ETF हैं जो एक परसेंट में आठ आठ परसेंट के दे रहे हैं। तो आप मान के चलिए कि जिस ETF में आपको एवरेजिंग करनी पड़ गई, आपके पाँच हज़ार रुपये लग गए, आपके दस हज़ार रुपये लग गए, तो उस ETF का Profit घटा के आप सात परसेंट पे लेके आए, दो परसेंट अगर इसमें से ब्रोकरेज निकाल दें तब भी नेट Profit आपको पाँच परसेंट के आसपास बचेगा। कितना? फाइव परसेंट नेट Profit आपको बचेगा। तो ऐसे आप देखेंगे अगर आपके पोर्टफोलियो में हंड्रेड से लेके एक सौ पचास ETF हैं, ठीक है, वन फिफ्टी ETF हैं, तो आप देखेंगे आप एक दो हर समय रोज़ आप एक से लेके दो से लेके तीन ETF आप बाय करते रहेंगे। और अगर आपने पचास हज़ार रुपये महीने कमाने के लिए सर आपको डेली का कितना रुपया चाहिए, पचास हज़ार रुपये अगर आप कमाना चाहते हैं तो आपको जो है डेली का लगभग पंद्रह सौ से अगर दो हज़ार रुपये भी मिल जाता है, ठीक है सर, पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये मिल जाता है, तो मैं राउंड ऑफ में ले लूँ कि आप पचास हज़ार रुपये महीने बना लेंगे सर आसानी से, ठीक है सर, पचास हज़ार रुपये महीने आपके बन जाएंगे। और दस परसेंट के Profit की जैसे कि मैं बात कर रहा था, तो आप कोई भी ETF जब बेचेंगे तो दस दस परसेंट के Profit आप बुक कर रहे हैं उसमें। मैं ये नहीं कर रहा टोटल कैपिटल पर बुक कर रहे हैं, लेकिन मंथली आप पचास हज़ार रुपये बना रहे हैं, ठीक है सर। फिर भी लगता है तो थोड़े कैपिटल का व्यवस्था और कीजिए सर, और लाइए। आपको लगता है ये पैसा कम है, आप इसको कितना भी बड़ा कर सकते हैं, आपका कारोबार है। मैंने तो बताया वन पॉइंट फाइव लाख से ये शुरू हो सकता है, आप इसको बीस लाख से कर सकते हैं, आप इसको पच्चीस लाख से कर सकते हैं, आप जैसे भी चाहें, क्योंकि आप ETF में काम कर रहे हैं। खुद का रिसर्च और एनालिसिस भी कीजिए, सीधा-सीधा मेरे कहने पे बिल्कुल भी जाने की आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों अगर आप पेशेंस रख सकते हैं, इसको एक कारोबार की तरह रन कर सकते हैं, एक बिजनेस की तरह चला सकते हैं, तो आप यहाँ से पचास हज़ार रुपये, एक लाख रुपये ईजिली मार्केट से निकाल सकते हैं बहुत ही आसानी से। दस दस परसेंट के Profit पर डे भी बुक कर सकते हैं। और देखिए पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये निकालना पर डे बड़ी बात नहीं है। अगर आपने तीन ETF से चार ETF भी सेल कर दिए जिनका Profit दस दस परसेंट था, ठीक है सर, और जिनमें आपका पाँच पाँच हज़ार रुपया अगर लगा हुआ है और आपने वो सेल करे तो एक पे पाँच सौ रुपये आपको बनेगा, तो पंद्रह सौ रुपये आपके बिल्कुल आसानी से पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये का यहाँ पे बहुत ही आसानी से आपको Profit हो जाने वाला है।
तो पचास हज़ार रुपये ईजीली आपको बनेंगे। दस परसेंट के प्रॉफिट आप पर डे बिल्कुल आसानी से बुक कर सकते हैं। इन वेबसाइटों को देख लीजिए, वैसे भी आप मंथली रिटर्न देख लीजिए किसी ETF के कितने हैं। बहुत सारे ETF हैं, मैंने आपको पूरे 218 ETF जो एनएसई पे लिस्टेड है वो बताए कौन कौन से ETF लिस्टेड हैं। बस आपको विशेष ध्यान उसमें यही रखना है कि उसमें वॉल्यूम का होना बहुत ज़रूरी है। जो भी ETF का आप सिलेक्शन कर रहे हैं तो ईज़िली आपको कैपिटल रिक्वायरमेंट कितनी होने वाली है सर? कैपिटल रिक्वायरमेंट आपको डेढ़ लाख रुपए की होने वाली है। आप इससे कम भी काम कर सकते हैं, लेकिन उसमें फिर आपको मज़े नहीं आएंगे क्योंकि आपका ब्रोकरेज में काफ़ी पैसा चला जाएगा, डीपी चार्जेस वगैरह तो लगते ही हैं। तो आप डेढ़ लाख रुपए से शुरू कर सकते हैं, लेकिन आपको लगे कि मेरा काम प्रॉपर चल रहा है, प्रॉफिट बिल्कुल रेगुलर बेसिस पे आ रहे हैं, तो धीरे धीरे आप अपना कैपिटल इंक्रीज भी कर सकते हैं। आप सेल्फ डिपेंड हो सकते हैं मार्केट में, आपको किसी की ज़रूरत नहीं है। आप प्रॉपर वे में यहाँ से पैसे बिल्कुल निकाल सकते हैं, रेगुलर बेसिस पे पैसिव और एक्टिव इनकम जनरेट कर सकते हैं मार्केट से, और 10% के प्रॉफिट पर डे बुक कर सकते हैं। पचास हज़ार रुपये से एक लाख रुपये मंथली कमा सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको थोड़ा बहुत भी अच्छा लगा तो आप जो है इसको लाइक करके जाइए, अपने उन, उन दोस्तों के साथ शेयर करिए जो कंफ्यूज हैं कि मार्केट से पैसे कैसे बनाएं, उनके पास पैसे हैं लेकिन कंफ्यूज हैं कि कहाँ निवेश करें, mutual fund में लगाएं, ETF में लगाएं, कैसे लगाएं। ETF में लगाना क्यों ज़रूरी है, इसके ऊपर लॉट ऑफ वीडियो चैनल पर अवेलेबल है, आप उन्हें जाके एक बार देखें कि ETF और mutual fund में क्या डिफरेंस है, क्या एडवांटेज मिलते हैं ETF में। ठीक है सर, ये एक्सचेंज पर ट्रेड होने वाले फंड हैं, आप इसको क्विकली शेयर की तरह बाई सेल कर सकते हैं। और इसमें जो भरोसा है, जो भरोसा है वो बिल्कुल mutual fund के जैसा है, बिल्कुल mutual fund के जैसा भरोसा है, उतने ही सेफ हैं जैसे रिटर्न इनके इंडेक्स निकाल के देते हैं वैसे रिटर्न ये भी देते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। अच्छा लगा तो लाइक कीजिए। आपका कोई क्वेश्चन है, क्वेरी है तो मुझे व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, कमेंट्स में जाके कमेंट भी मुझे कर सकते हैं। अच्छे अच्छे कमेंट करिए जिससे मेरा उत्साह बढ़े और मैं आपके लिए बेहतरीन और ज़बरदस्त वीडियो लेके आऊँ। तो आप भी मेरा मनोबल बढ़ाने का प्रयास कीजिए ताकि मैं और भी ज़बरदस्त और बेहतरीन वीडियो आपके लिए लाता रहूँ। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जाके एक बार अपने विचारों को ज़रूर दीजिए मेरे को। इसी के साथ मिलता हूँ और किसी बेहतरीन और ज़बरदस्त वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।